Hello guys, welcome back to a2z Study. और आज के क्लास में हम करने वाले फिर से Airforce Group Y Raga का mock test, ठीक है। और मज़ा आएगा, mock test कंप्लीट करो। फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है, मुझे पता है आप लोग आंसर करते जाओगे। और हाँ, कितने मार्क्स आते हैं थर्टी आउट ऑफ वो बताना। और एक चीज़ मैं आपको test को स्टार्ट करने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ कि exam में जो कि exam के लिए ना आपको जो भ्रम है वो दूर हो जाएगा। आप लोग बोलते हो ना कि यूट्यूब पे या फिर आप लोग का जो mock test होता है बहुत ही वो होता है, ईजी होता है। देखो ईजी वीजी कुछ भी नहीं होता और exam में बहुत ज़्यादा टफ वफ नहीं होता है, इतना समझ लो। exam में टफ नहीं होता और ये set ईजी नहीं होता। फ़र्क बस इतना है, यहाँ पे आपके पास कोई प्रेशर नहीं है, आपके पास इनफ टाइम है। आप आधा घंटा का exam जो होता है exam हॉल में होता है, यहाँ पे आप एक घंटे में भी लगाते हो, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे कोई प्रेशर नहीं होता है। सो अच्छा से आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ क्वेश्चन को सॉल्व करते हो, most of the question right हो जाते हैं, करेक्ट हो जाते हैं। बट exam में वही ईजी ईजी क्वेश्चन होता है ना, प्रेशर की वजह से गलत हो जाता है, तो लगता है कि बहुत ज़्यादा टफ था, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। exam में भी आपका मॉडरेट लेवल का पूछता है, ईजी या फिर मॉडरेट, टफ नहीं पूछता है वाई ग्रुप में बिल्कुल भी, ठीक है ना। चलो बिल्कुल भी exam के लेवल का क्वेश्चन है। और हाँ, कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, कमेंट करके बताते जाना, और कितने मार्क्स आए ना ये बताना, आपका नाम बताना, और कहाँ से हो, किस स्टेट से हो, नाम, अपना नेम, स्टेट और टोटल मार्क्स, ये चीज़ कमेंट करके बताना, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किसे मृतकों का टीला कहा जाता है? मृतकों का टीला। अब आपने सिंधु सभ्यता के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है ना, इंडस सिविलाइजेशन, ठीक है, या फिर आप हड़प्पा सभ्यता बोलते हो उसको, जो भी। तो उसमें से मोहनजोदाड़ो, आपने मूवी भी देखा होगा, लेकिन मोहनजोदाड़ो जो उसमें का जो शहर था उसको हम मृतकों का टीला के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें से एक चीज़ मैंने पहले पढ़ाया था कालीबंगन से रिलेटेड, कि कालीबंगन का काली, इसका अर्थ क्या है, इसका मतलब है काली चूड़िया, ठीक है। exam में पूछता है कालीबंगन जो हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड है उसका शाब्दिक अर्थ क्या है, तो काली चूड़ियाँ, जो आप लोग चूड़ियाँ, आप लोग तो नहीं, गर्ल्स लोग जो पहनती हैं वो, वो ब्लैक कलर वाली। अब देखो एल डी यू का फुल फॉर्म क्या होता है, एल डी you computer से रिलेटेड है, ठीक है। आपके exam में क्वेश्चन आप फुल फॉर्म से पूछे जा रहे हैं, इसका मतलब होता है लिक्विड डिस्प्ले यूनिट, ठीक है, liquid display unit, L D U का फुल फॉर्म नोट कर लेना कॉपी पे, काम आएगा ये। अच्छा, एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, युवा भारती स्टेडियम कहाँ पे है? युवा भारती स्टेडियम कहाँ पे है, गेस करो। इसके बारे में कुछ कुछ मैं चीज़ें बताता हूँ। देखो युवा भारती स्टेडियम जो है ना, इसे साल्ट लेक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा, नहीं समझ में आया साल्ट लेक क्या बोल रहा हूँ, साल्ट जो नमक होता है ना, वो वाला साल्ट, साल्ट लेक स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। और पता है ये सबसे बड़ा स्टेडियम है, इसमें लगभग एक लाख बीस हज़ार लोग जो बैठते हैं, इंडिया का ही है ना, because option में सारे शहर जो है, सिटीज़ जो है इंडिया के, ये कोलकाता में है, ठीक है। कहाँ पे है? कोलकाता में है। इसको साल्ट लेक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, युवा भारती स्टेडियम को। अब exam में पूछेगा कि साल्ट लेक स्टेडियम के नाम से किसे जाना जाता है, तो क्या बोलोगे आप? युवा भारती स्टेडियम को, ठीक है। चलो कोलकाता में है ये।
अब देखो बाफ्टा, ये क्वेश्चन आपने करंट अफेयर के वीडियो में पढ़ा होगा ना। बाफ्टा का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स ये क्वेश्चन सही करेंगे because current affair से रिलेटेड है, और ये कृष्णेंदु मजुमदार का है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आठ या नौ जून का होगा आपका, सात आठ जून का होगा क्वेश्चन। बाफ्टा का नया अध्यक्ष किसे सुना चुना गया है? और ये पैंतीस साल में रिकॉर्ड फर्स्ट बार ऐसा तोड़ा गया है, मतलब ये सबसे कम उम्र के व्यक्ति को अध्यक्ष चुना गया, ठीक है। बाफ्टा का फुल फॉर्म क्या होता है, मान लो exam में पूछ देगा, British Academy of Film and Television Arts, लिख देना British Academy of Film and Television Arts, ठीक है। अभी देखो बेसबॉल में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बेसबॉल, ठीक है, बेसबॉल में टोटल कितने होते हैं भाई? बेस, अच्छा याद करने का तरीका देखो, बेस, बेस बोलते हैं ना, ये वाला बेस, हिंदी में बोलते हो आधार, आधार को शुद्ध हिंदी में हम लोग बोलते हैं न्यू। जब हम न्यू बोलते हैं बेस, बेस को न्यू हिंदी में, तो न्यू को कैसा लगता है भाई? नौ, हिंदी का जो नौ भाषा है, नाइन है, वैसा क्या करता है, साउंड देता है, ठीक है। बेसबॉल, बेस का मतलब न्यू, न्यू जो है ये नौ का जो न्यू का मतलब जो होता है ना, घर के नीचे का जो न्यू बनता है उसके ऊपर बिल्डिंग खड़ी होती है, वो वाली न्यू, ठीक है, नौ जैसा साउंड देता है। तो बेसबॉल में टोटल कितने हुए भाई? नौ, ठीक है। इसके अलावा वाटर बॉल और नेट बॉल, इन दोनों में सात सात होते हैं, सात, सेवन प्लेयर होते हैं वाटर बॉल और नेट बॉल में, ये भी exam में आता है, ठीक है। अभी देखो बीएसएफ का मुख्यालय कहाँ पे है? <clears throat> BSF का मुख्यालय कहाँ पे है पता होगा आपको, मुझे ऐसा उम्मीद है कि आपको पता होगा, ठीक है, नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में है। बीएसएफ का मुख्यालय जो है, इसका गठन बीएसएफ का कब हुआ था भाई? 1965 में। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का गठन कब हुआ था? 1965 में। अभी देखो विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? अभी देखो हम मैथ रीजनिंग भी पढ़ेंगे, मैं सोचना कि सिर्फ जीके है, शायद ये लास्ट क्वेश्चन है जीके का, इसके बाद रीजनिंग या फिर मैथ आएगा, उसके बाद अल्टरनेट के क्वेश्चन आएंगे। अब ये बोल रहा है विश्व रक्तदान दिवस, ठीक है, ब्लड डोनेट करने का दिवस कब आएगा? सारे के सारे जून में है, और ये पता है जून का मंथ चल रहा है भाई, जून में ही है, चौदह जून को है, इसलिए मैंने क्वेश्चन डाल दिया कि आपको याद हो ना हो, याद दिला दे रहा हूँ, ठीक है। अभी देखो हम लोग चलते हैं रीजनिंग या फिर मैथ, जो भी नेक्स्ट सेशन है हमारा उसकी तरफ। अब ये क्वेश्चन नंबर एट जो हमारा मैथ का मिल गया, प्रॉब्लम तो नहीं है ना मैथ से? कोई बात नहीं, प्रॉब्लम है ना तो मैं ठीक दूर कर दूंगा, अभी देखते जाओ। अगर आपने मैथ की मेरी पूरी प्लेलिस्ट देखी होगी ना तो प्रॉब्लम नहीं होगा। ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन क्या बोल रहा है भाई, ए एक काम को, एक कोई आदमी का नाम है मान लो ए, एक काम को सत्तर दिन में करता है, और जो है ना बी जो है ए से फोर्टी परसेंट अधिक कुशल है। कुशल मतलब वो एक ज़्यादातर फास्ट काम करता है फोर्टी परसेंट। वही काम करने के लिए बी को कितने लगेंगे, क्या लगेंगे भाई, कितने दिन लगेंगे, ठीक है, आप यहाँ पे लिख लेना कितने दिन लगेंगे। बड़ी मज़ेदार क्वेश्चन है। अभी देखो ऐसे क्वेश्चन को ना आप पता नहीं कैसे बनाते हो, बट मैं तो चुटकी में सॉल्व करता हूँ, पता है कैसे? नहीं पता है ना आपको। देखो ए सत्तर दिन में करता है कितने परसेंट काम को भाई, हंड्रेड परसेंट काम को मान लो, हंड्रेड परसेंट कुछ भी दिया नहीं है, हंड्रेड परसेंट काम को सत्तर दिन में कर लेता है। और बी उसी काम को क्या करता है भाई, बोल रहा है कि वन फोर्टी मतलब फोर्टी परसेंट अधिक कुशल है, तो हम क्या करेंगे, इसमें हम फोर्टी परसेंट ऐड करते हैं। ये लॉजिक है हमारा, ठीक है ना। यहाँ, यहाँ पे स्पेस नहीं है तो मैं नीचे लिख रहा हूँ, हंड्रेड में फोर्टी कर दोगे तो वन फोर्टी हो जाएगा, इंटू उसी काम को, अब किस काम को भाई हमें तो नहीं पता है, ठीक है, उसी काम को जो भी काम है वो कितने दिन में करेगा तो हमें पता ही नहीं है कितने दिन में करेगा, तो एक्स डेज में करता है, ठीक है। अब इसको जो है ना कटाते जाओ, ये सात दूने चौदह, ठीक है, तो दो पचास। अब ये कितने दिन में कर देगा, पचास दिन में। बात समझ में आया? देखो ये एक लॉजिक है, मान लो सौ परसेंट काम को ये सत्तर दिन में कर देता है, ये वन फोर्टी परसेंट काम को, because इसका काम बढ़ गया ना, ये कितने दिन में करेगा, ठीक है, काम तो नहीं बढ़ा लेकिन उसका एक्सपर्टीज बढ़ गया, ठीक है। फिर भी ये लॉजिक हमारा एक्स डेज में कर रहा है। बस ये फॉर्मूला आप याद रखना जब भी आपका परसेंटेज में दिया हुआ रहेगा वर्क टाइम एंड वर्क का। और ये सत्तर दूनी एक सौ चालीस और टू डिवाइड करो हंड्रेड को, फिफ्टी आउट ऑफ में कट जाएगा, ठीक है। तो एक जो हमारा बी बचा एक्स डेज में जो कर रहा था, इसको बी मान लो फिफ्टी डेज में कर लेगा। ईजी था। I don't know आप कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हो। अभी देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, किसी वस्तु के लिए 25% डिस्काउंट, छूट का मतलब डिस्काउंट पर लाभ जो होता है 25% होता है। यदि छूट 10% हो तो लाभ कितना होगा? देखो समझ में आया नहीं तो मैं बताता हूँ। कोई मान लो एक बुक है, ठीक है, ये आप गए खरीदने, दुकानदार बोलता है कि मैं आपको 25% डिस्काउंट देता हूँ, ठीक है। आप तो बड़ी खुश हो गए, अरे भैया 25% का डिस्काउंट है, मान लो सौ रुपये की किताब पे पचहत्तर रुपये में मिल रही है ना, पच्चीस रुपये छोड़ देंगे तो आप बोलोगे मुझे तो फ़ायदा हो गया पच्चीस रुपये का। लेकिन एक मिनट आगे बोला ना, पर पच्चीस परसेंट का लाभ है। अब उस दुकानदार जो है आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट का जो है ना डिस्काउंट दिया, फिर भी इसमें से पच्चीस परसेंट उसने प्रॉफिट कमा लिया, ठीक है। तो बताओ, बोल रहा है कि अगर वो दस परसेंट डिस्काउंट देता तो उसको कितना प्रॉफिट होता। नहीं समझ में आया ना, कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ। देखो मान लो वो कितने का था, मान लो किताब का दाम था सौ रुपये, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सारा का सारा परसेंटेज में है, हम मान सकते हैं सौ रुपये का किताब था, उसने पच्चीस प्रतिशत छूट दिया तो कितने में सेल किया, सेलिंग प्राइस पचहत्तर रुपये में, उसे प्रॉफिट कितना हुआ भैया, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, प्रॉफिट का परसेंट था ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। यहाँ पे लिखते जाओ। अब बोल रहा है तो क्रय मूल्य इसका निकालो कि उसने खरीदा कितने में था। सबसे पहले सीपी कॉस्ट प्राइस निकालोगे, निकाल लोगे आप लोग, तो seventy five selling price into hundred, अब प्रॉफिट हुआ तो हैंड नीचे में क्या लिखेंगे, हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव डायरेक्ट नहीं लिख दें क्या, वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब इसको पाँच पच्चीस को चार, मतलब पच्चीस इंटू फोर क्या होता है हंड्रेड, पच्चीस into five equal to one twenty five. ये अब कटाओगे तो पंद्रह, ये जब इसको क्या करोगे भैया आप, ये मल्टीप्लाई करो, पंद्रह इंटू फोर इक्वल टू क्या होता है, सिक्सटी होता है ना, तो इसका सीपी कितना मिल गया, सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी रुपीज़, ठीक है। अब बोल रहा है क्रय मूल्य उसका साठ रुपये था, अब बोल रहा है कि यदि दस प्रतिशत लाभ, सॉरी दस प्रतिशत डिस्काउंट देता तो प्रॉफिट कितना होता। मान लो उसने सौ रुपये पर डिस्काउंट दे रखा था ना, हाँ बेच रहा था सौ रुपये में, लेकिन उस पर डिस्काउंट दे रहा था तो पच्चीस परसेंट, लेकिन इस बार देना है उसको दस परसेंट डिस्काउंट देगा तो नब्बे रुपये में बेचेगा। उसने खरीदा था कितने में, साठ रुपये में, फिर भी उसे कितने का फ़ायदा होगा भाई, तीस रुपये का, ठीक है। तो तीस रुपये का फ़ायदा होगा ना, तीस को परसेंटेज में निकालो, साठ का कितना प्रतिशत है, साठ का तीस कितने प्रतिशत है, टू, ये हमारा फिफ्टी, कितना प्रतिशत हुआ उसको बेनिफिट हुआ भाई, फिफ्टी परसेंट। अभी भी उसको क्या हो गया, बेनिफिट हो गया। क्लियर। चलो, या फिर इतना नहीं करना था ना, तो आपका सीपी साठ रुपये था, बेचा था नाइन्टी रुपये में, तो यहाँ पे टोटल उसको तीस रुपये का फ़ायदा हुआ। सीधे कितने का भैया, ये जितने क्रय मूल्य है उसका आधा हुआ, तो आधा क्या होता है, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देखो क्या बोल रहा है हमारा, दस वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है उनमें क्रय मूल्य उससे उनमें से बीस के विक्रय मूल्य के बराबर है। देखो यहाँ पे समझो, क्वेश्चन नंबर दस बोल रहा है पच्चीस कोई चीज़ है, ठीक है, कोई चीज़ रखा हुआ है, मान लो बुक पच्चीस किताबें रखी हुई है, उसका सीपी जो है बीस को बेचते हैं ना, अगर वो चीज़ बीस किताब को बेच देते हैं तो ही हमारा पच्चीस का हमने जितना में इन्वेस्ट किया था उतना पैसा आ जा रहा है, ठीक है। बात समझ में नहीं आया? आपने पच्चीस किताब को लाया था बेचने के लिए, ठीक है, पैसे कुछ खर्च करके लाया पच्चीस किताब आपने, लेकिन आपने बीस को ही बेच दिया ना, तो पच्चीस में को खरीदने में जितना में आपका पैसा लगा था आपका सारा का सारा इतनी किताब को बेचने पे ही मिल गया, यही बोल रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में पता है क्या करते हैं हम लोग, वैल्यू को पलट देते हैं और आंसर निकाल लेते हैं। बोल रहा है कि लाभ या प्रतिशत निकालो, अभी बोल रहा है पच्चीस वस्तु का क्रय मूल्य, तो जितने का क्रय मूल्य माने बोलेगा ना उसको हम लोग क्या करेंगे, विक्रय मूल्य मान लेंगे। तो आपको सेलिंग प्राइस मान लेना है ट्वेंटी फाइव। ऐसे क्वेश्चन मैंने कराए थे, जाके देखना प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएंगे। और ये बोल रहा है बीस के विक्रय मूल्य, जितने का विक्रय मूल्य बोलेगा उसको हम क्रय मूल्य मान लेंगे। तो सीपी हमारा क्या हो जाएगा, बीस, <clears throat> ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। सेलिंग प्राइस ज़्यादा है और कॉस्ट प्राइस क्या है भाई, कम है हमारा। जाहिर सी बात है कि हमने बीस रुपये में खरीदा, पच्चीस रुपये में बेच दिया, ये लॉजिक है। तो आपको फ़ायदा हुआ कितने रुपये का भाई, पाँच रुपये का। तो कितने का फ़ायदा हुआ, पाँच रुपये का। तो पाँच बटा में नीचे cost price twenty into hundred percentage निकालने के लिए, तो बीस को कटाओ, पाँच बार में हंड्रेड को कटेगा, five into five equal to twenty five percent का प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट क्यों हुआ हमें कैसे पता चला, बिकॉज हमने बीस रुपये में खरीदा था और पच्चीस रुपये में बेचा, तो हमें प्रॉफिट ही होगा ना। तो कितना प्रतिशत, कितना परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, ठीक है। ये सारे लॉजिक आपको तब समझ में आएंगे जो आप प्लेलिस्ट जो है ना आप बिल्कुल भी एक्सेस करके देख रहे होगे मज़े से, पूरा कोर्स आपने कर लिया होगा। तो ये सारे लॉजिक जो है ना आपको exam में इतना काम आने वाला है। बड़े बड़े क्वेश्चंस को हम दो दो लाइन में सॉल्व करके ना यूं ही चुटकी में क्या करते हैं, मार्क्स उठा लेते हैं, मार्क्स गेन कर लेते हैं।
अभी देखो ये क्वेश्चन बोल रहा है यदि to the power x plus three equal to thirty two हो तो three to the power x plus one का वैल्यू बताओ। बहुत ज़्यादा हार्ड तो नहीं लग रहा है मेरे को। अच्छा एक चीज़ देखो, ये बत्तीस को हम ना दो के पावर में तोड़ देंगे। तो अच्छा बत्तीस को देखो two into two into two into two into two के पावर में तोड़ेंगे, ये तीन दो पाँच, तो उसको करो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। तो आखिर हुआ ना इसका वैल्यू बत्तीस। तो कितने पर है, एक दो तीन चार पाँच, तो इसको क्या लिख सकते हैं, टू the power five. बत्तीस को हम लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं। तो वही चीज़ लिखो, to the power x plus three equal to to the power five. अच्छा आपने इंटरमीडिएट में भी एक चीज़ पढ़ा होगा, साइंस के स्टूडेंट होगे तो, जब भी दोनों का बेस बराबर हो जाता है तो पावर भी बराबर हो जाता है। तो उसको क्या लिखेंगे भाई, x plus three equal to to the power five था तो फाइव आया हमारा, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, अब थ्री इधर जाएगा तो माइनस में होगा, तो five minus three equal to two. X का वैल्यू क्या आ गया हमारा टू, ठीक है। चलो एक्स का वैल्यू यहाँ पर रख देते हैं, थ्री के power two plus one equal to three के पावर थ्री। ये क्या होगा इसका वैल्यू, तीन को तीन बार गुना कर दो, सत्ताईस आता है ना, मुझे तो ऐसा ही लगता है। आप कमेंट करके बताना कि क्या आता है होगा। चलो ऑप्शन नंबर बी राइट हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो, ठीक है, देख लो कि नहीं, कमेंट करके बताना, ठीक है ना। अभी देखो ये क्या बोल रहा है, यदि एक कार की चाल, चाल मतलब क्या होता है, स्पीड ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दी जाए तो तीन सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में वह एक घंटा कम समय लेगा, ठीक है। तो कार की प्रारंभिक चाल क्या है, ठीक है ना। अभी मैं आपको बताता हूँ, ये बड़ी बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, कुछ भी टफ नहीं है, ठीक है ना, बशर्ते कि आप यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो। पहले क्या बोल रहा है, यदि कोई कार है, ठीक है ना, कार है, उसका स्पीड आप ही का कार है, मान लो आपने क्या किया ना, आप कोई कार चला रहे थे चला रहे थे, मन उब गया स्लो स्लो चलाने में, ठीक है ना। तीन सौ किलोमीटर का दूरी है मान लो आपके घर से स्कूल तक, मान लो तो स्कूल तक तीन सौ किलोमीटर का है, आपको यहाँ से यहाँ जाना है, बहुत लंबा डिस्टेंस है, आप धीरे धीरे चला रहे थे, थक गए, बोले कि अब भैया मैं तो बढ़ाऊंगा, आपने उसकी स्पीड पहले से बीस परसेंट बढ़ा दी, ठीक है। आप एक घंटा कम ही टाइम लिए, मतलब पहले मान लो दस, मान लो टी घंटा में जाते थे तो अभी एक घंटा कम, मतलब टी माइनस वन घंटा में चले जाओगे वहाँ पे आप। बात समझ में आ गया। अब टी क्यों मैंने बोला, because T time और टाइम हमें पता ही नहीं है तो हम टी मान लेते हैं, ठीक है ना। अभी देखो सबसे पहले स्पीड क्या था हमारा, सबसे पहले हमें नहीं पता था। स्पीड एस बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बाई टाइम, यही होता है ना। तो चलो स्पीड को हम एस मान लेते हैं और दूरी कितना था हमारा distance, three hundred by T, T भी हमें नहीं पता था, ठीक है। सबसे पहले हमारा स्पीड यही था, ठीक है ना। तो प्रारंभिक चाल पूछ रहा है, तो पहले हमारा तीन सौ बटा में टी था। अब बोलोगे ऑप्शन में तो कुछ है नहीं, क्या बोल रहे हो आप, कोई बात नहीं, पहले हमारा था ना, लेकिन हम क्या बोल रहे हैं अब कि हमने स्पीड को बीस परसेंट बढ़ा दिया, तो स्पीड को हम जब बीस परसेंट बढ़ाते हैं तो वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड, यही है ना तरीका बीस परसेंट बढ़ाने का। क्या होता है भाई, हमने क्या कर लिया, एक घंटा कम कर लिया।
तो 300 किलोमीटर दूरी को तय करने के लिए टी माइनस वन हो गया। अब देखो हमने एक चीज़ मैं आपको रिमाइंड कराना चाहूँगा यहाँ पे, एस बराबर D by T equal to क्या लिखा था, थ्री हंड्रेड बाई टी लिखा था, मैंने लिखा था ना। अब इस डिस्टेंस की जगह पे हम क्या कर सकते हैं, S into T by equal to D कर सकते हैं कि नहीं। अब डी का वैल्यू जो है एस टी लिख सकते हैं ईजिली, कोई बात नहीं, ठीक है। अब हमने यहाँ पे लिखा था one twenty by hundred equal to, हम डी के जगह पे हम S T by T minus one लिखेंगे। क्यों, हमें डिस्टेंस अभी कोई हमें डिस्टेंस से मतलब नहीं है, हम डिस्टेंस में बाद में जाएंगे, पहले हम अपना टाइम निकाल ले, टाइम निकाल लेंगे तभी तो स्पीड निकलेगा ना, ठीक है। इसको कम्प्लीटली कटाओ और ये वाला एस और ये वाला एस कट जाएगा, ठीक है। दो छक्का बारह, दो पचे दस, ठीक है ना। अब ये वाला पाँच इस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा T minus one into six, और देखो T minus one into six equal to five T. अब नीचे वाला टी उस साइड जाता तो फाइव होता। अब ये समझ में कैसा आएगा, कॉपी पे नोट करते जाओ, वीडियो को पीछे करके तो समझ में आएगा। अब इसको देखो क्या हो गया, six T minus six equal to five T. अब ठीक है, फाइव टी को जब आप इधर भेजोगे माइनस में आएगा तो six T minus five T equal to क्या होगा, सिर्फ टी बचेगा ना, छः में से पाँच गया तो, तो टी इक्वल टू, और ये वाला माइनस वाला इस साइड जाएगा तो प्लस में बचेगा। तो हमने पहले कितने घंटे ले रहे थे भाई, हम पहले छः घंटे लगा रहे थे। कितनी दूरी तय करने में, तीन सौ किलोमीटर तय करने में, तीन सौ किलोमीटर तय करने में छः घंटे लगा रहे थे, तो हमारा स्पीड था पचास किलोमीटर प्रति घंटा। समझ में आ गया, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में, बहुत ईजी था, ठीक है। चलो पचास किलोमीटर प्रति घंटा हमारा क्वेश्चन था। अब कब समझ में आएगा, जब वीडियो को पीछे करके कॉपी पे लिखते जाओ और समझते जाओ स्टेप बाय स्टेप, तब समझ में आएगा। अभी देखो हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोल रहा है, यदि किसी समबाहु त्रिभुज, अच्छा समबाहु त्रिभुज क्या होता है, देखो जिसकी तीनों के तीनों साइड का वैल्यू बराबर होता है, ठीक है ना, उसको हम समबाहु त्रिभुज कहते हैं। बोल रहा है कि समबाहु त्रिभुज की परिमाप, परिमाप मतलब पेरीमीटर का वैल्यू जो है, संख्यात्मक मान मतलब वैल्यू जो है उसके एरिया का रूट तीन गुना है, तो त्रिभुज की हर भुजा की लंबाई, मतलब त्रिभुज की भुजा का लंबाई पूछ रहा है, बोल रहा है ना। देखो इसका परिमाप क्या होता है, पेरीमीटर थ्री ए होता है, आपने भी पढ़ा होगा। अब बोल रहा है कि इसके एरिया का रूट थ्री गुना है, ठीक है, तो इसका क्या होता है, four by sorry root three by four into A square होता है, यही होता है ना, कहीं मैं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा हूँ ना, नहीं बिल्कुल भी सही है, ठीक है। इसका एरिया यही होता है। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, three A into root three by four into A square, ठीक है। क्वेश्चन यही बोल रहा है कि दो एरिया तो हमारा ये हो गया इसका, और ये परिमाप हो गया पेरीमीटर, लेकिन यहीं तक नहीं, बोल रहा है कि क्षेत्रफल का रूट तीन गुना है, तो क्षेत्रफल में हम रूट तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो इक्वल हो जाएगा ना दोनों के दोनों।
अब ये भी रूट थ्री, अब ये भी रूट थ्री, मल्टीप्लाई करके क्या हो जाएंगे भाई, थ्री बन जाएंगे, ठीक है ना। तो ये थ्री और ये थ्री कट गया, और इधर ए स्क्वायर था तो एक स्क्वायर कटेगा और ये ए कटेगा, तो ए का वैल्यू क्या आ गया हमारा, जब फोर इधर जाएगा तो ए इक्वल टू फोर आएगा। तो अब ये तो त्रिभुज की भुजा पूछ रहा था ना, तो एक भुजा चार यूनिट सेंटीमीटर मीटर, अब जो भी आपका भविष्य में पूछेगा, फिलहाल कुछ भी नहीं है तो हम यूनिट में निकालेंगे। नहीं समझ में आया समझो, एक ट्रायंगल है, इसका जो परिमाप पेरीमीटर क्या होता है, जब तीनों के तीनों बराबर होगा तो A plus A plus A equal to क्या होगा, थ्री ए होगा। अब यही जो बोल रहे हैं थ्री ए जो है ना, ये root three by four A square, ये क्या होता है, समबाहु त्रिभुज का एरिया होता है। इसका जो है ना ये रूट थ्री गुना है। अब ये ऑलरेडी बड़ा है तो लेकिन यहाँ पे बराबर का चिन्ह हमने दिया है, तो हम कि किसमें मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तब ना जाके ये दोनों बराबर होगा। हम्म, तो इसमें क्या करेंगे, हमने रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया, रूट थ्री और रूट थ्री मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाता है, थ्री बन जाता है, तो इसको हम काट देते हैं, थ्री लिख देते हैं। अब ये स्क्वायर है तो यहाँ पे ए के इसमें का और ए के इसमें का कट जाएगा। अब ये तीन तीन कट जाएगा तो यहाँ बचा सिर्फ ए और चार को हम इधर भेज देंगे, तो ए इक्वल टू फोर। और यही तो पूछ रहा है, त्रिभुज का एक भुजा ए का वैल्यू पूछ रहा है, तो चार यूनिट। अब इतना इजी मैंने कर दिया, आप कितना इजी करूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, बोल रहा है कुछ बढ़इयों ने एक काम नौ दिनों में कर देने का क्या दिया था, वचन दिया था, मतलब प्रॉमिस किया था कि हम इस काम को नौ दिन के भीतर कर देंगे, ठीक है। लेकिन उनमें से पांच लोग क्या थे, गायब हो गए। क्या करोगे भाई, लेबर का यही काम होता है, गायब हो जाते हैं, ठीक है। और फिर जो बचे लोग, शेष आदमी जो बचे, वो बारह दिन में वो काम को पूरा करे। देखो पहले कितने लोग थे हमें पता नहीं है, उन्होंने बोला था हम नौ दिन में इस काम को कंप्लीट कर देंगे, लेकिन वादा करके पांच लोग गायब हो गए, तो वो नौ दिन में ना करके बारह दिन लग गया उस काम को, ठीक है। तो पहले कितने दिन थे हमें, मतलब कितने लोग थे पता नहीं है अगर, तो हम एक्स मानते हैं, तो नौ लोग एक्स देश के भीतर करने के लिए बोले थे, ठीक है। वही काम को, काम सेम है इसलिए इक्वल का हमने चिन्ह दिया है। अभी लेकिन पांच लोग गायब हो गए, ठीक है ना, तो एक्स माइनस फाइव कम हो गए, तो हमने बारह दिन में उस काम को कंप्लीट किया हमारे लोगों ने, ठीक है। अब देखो इसको, देखो तीन तिहाई नौ, तीन सौ के बारह, ये हमारा खाटी पहाड़ा है, टेबल है, ठीक है, हम लोग जो पढ़ते आए हैं। अब इसको थ्री एक्स हो गया ये, ठीक है ना, थ्री एक्स इक्वल टू, अब ये इसको मल्टीप्लाई करो फोर एक्स माइनस ट्वेंटी, ये पाँच से भी चार को गुना होगा, तो three x equal to four x minus twenty था आपका। अब ये ट्वेंटी इधर जाएगा और थ्री एक्स इधर आएगा, तो क्या हो जाएगा हमारा एक्स इक्वल टू ट्वेंटी। तो पहले बढ़इयों की मूल संख्या एक्स थी, तो एक्स का वैल्यू ट्वेंटी आ गया, तो हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा है, ट्वेंटी, बी, बी में आ गया कि नहीं आंसर। इजी क्वेश्चन है ना, बहुत ईजी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अभी क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है मैथ का। राम जो है बारह हज़ार रुपये लगाकर, बारह हज़ार रुपये लगाकर एक व्यापार को स्टार्ट करता है, प्रारंभ करता है, ठीक है। फिर जब छः महीना हो जाता है ना, उसके बाद रहीम आता है, बोलता है कि मैं अभी पंद्रह हज़ार रुपये साझा करूँगा, मतलब शेयर करूँगा आपके साथ, मुझे भी इस बिजनेस में रख लो। बोला कि चलो भाई कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग पड़ोसी हैं, मैंने ऑलरेडी बारह हज़ार रुपये दिए हैं, तुम पंद्रह हज़ार दे रहे हो, और जितना जितना हमारा पैसा लगेगा जिस रेशियो में, अब जितना हम लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, बाद में जो प्रॉफिट होगा बांट लेंगे उसी के अकॉर्डिंग। चलो बिजनेस से स्टार्ट हो गया। फिर यदि वर्ष के अंत में राम को छः हज़ार चार सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ तो रहीम को कितना प्रॉफिट होगा? अभी देखो, अगर आप चार रुपये, देखो हम लोग मैच खेलते थे ना, तो क्या होता था ना, चार दोस्त मिलके मैच में पैसा लगाते थे, एक ने सौ रुपये, एक ने दो सौ रुपये मान लो, या फिर दो लोग, हमने दो दोस्त लगाया मान लो सौ सौ रुपये मिला, सौ रुपये और उसने दो सौ रुपये, ठीक है। तो हम अगर मैच जीत जाते हैं तो हमें कितने रुपये मिलेंगे ओपोनेंट से? तीन सौ रुपये मिलेंगे कि नहीं? Because वो भी तो तीन सौ लगाएगा ना, और तो हमने भी तीन सौ लगाया, तो इस तीन सौ को हम लोग कैसे बांटेंगे? इसको कितना देंगे भाई? इसने दो सौ लगाया था तो इसको दो सौ और मुझे फिर एक्स्ट्रा सौ रुपया मिलेगा ना। क्यों? Because जितने जितने रेशियो में हमने पैसा लगाया उसी रेशियो में हम पैसा लेंगे कि नहीं लेंगे? सही बात है ना। ऐसा थोड़ी होता है कि मैंने सौ रुपये लगाया और मैं फिफ्टी परसेंट लगाऊंगा, बोलूँगा कि सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट दे दूँ, नहीं ना। अगर मैंने फिफ्टी परसेंट पैसा दिया है तो फिफ्टी परसेंट ही लूँगा मैं प्रॉफिट का भी, ठीक है ना। वही बात है यहाँ पे भी देखो। लेकिन एक चीज़ देखो, ये जो है राम ने बारह हज़ार रुपये दिए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरे के पूरे एक साल तक। कैसे? बारह हज़ार रुपये लगा के स्टार्ट तो किया, लेकिन ये छः महीना बाद क्या हुआ, रहीम आया, तो रहीम ने पंद्रह हज़ार रुपया तो दिया, लेकिन ये आधा साल के लिए दिया, because छः हज़ार मतलब छः महीने बाद आया था ना ये, तो एक साल में बारह महीने होते हैं, तो इसने पूरे के पूरे एक साल तक काम किया और इसने आधा साल तक। बात समझ में आया ना? इसका पैसा कहाँ कितने दिनों के लिए लगा? एक साल के लिए, और इसका पैसा लगा छः महीना के लिए। तो इनका इन्वेस्टमेंट का कितना इन्होंने इन्वेस्ट किया बिजनेस में, उनका ये रेशियो मिल जाएगा अभी। तो ये तीनों के तीनों जीरो कट जाएंगे कि नहीं? कटेंगे। दो, ये तीन चके बारह और तीन पच्चीस पंद्रह, ठीक है। अब ये दो इधर भेजो, आठ रेशियो पाँच के रेशियो में इन्होंने पैसा खर्च किया, ठीक है। ये राम भाई हैं और रुको, ये राम भाई हैं और ये रहीम भाई हैं, ठीक है। मान लो आठ रेशियो पाँच के रेशियो में इन्होंने पैसा खर्च किया और राम को मिला चौंसठ सौ रुपये, ठीक है। तो राम को कितना मिला था? आठ, तो आठ से डिवाइड दे दो चौंसठ का, जो आएगा वैल्यू उसको पाँच से मल्टीप्लाई कर देना, यही तरीका है, ठीक है ना। अगर ये रहता कि दोनों के दोनों का प्रॉफिट इतना होता तो हम आठ पाँच को जोड़ के उतने से डिवाइड कर देते, बट यहाँ पे सिर्फ राम का दे रखा है तो हमने राम का जो रेशियो था उससे डिवाइड करेंगे, ठीक है ना, तो उससे फिर मल्टीप्लाई कर देंगे जो वैल्यू आएगा, ठीक है ना। आठ रेशियो पाँच का था और राम का आठ था, तो आठ को डिवाइड करो राम के बेनिफिट से, ठीक है, आठ सौ रुपये आ जाएगा, कर लो।
कर लो, मैं तो कर लिया भाई, इजी था, ठीक है। तो आठ सौ रुपये क्या मिला, आठ आठ सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों का हमें प्रॉफिट मिल जाएगा। जैसे आठ को पाँच से मल्टीप्लाई करो तो चार हज़ार रुपये, तो रहीम को चार हज़ार रुपये मिले और राम को कितने मिले थे, चौंसठ सौ। इसको चेक करना है आपको। फिर आठ को आठ सौ से मल्टीप्लाई करो तो चौंसठ सौ आ जाएगा, आ गया कि नहीं, ठीक है ना। वैसे ही दोनों का बेनिफिट मिल गया। तो पूछा रहीम को कितना मिला, तो चार हज़ार रुपये मिला, ऑप्शन नंबर ए। इजी सा क्वेश्चन था। और क्या, अभी आगे देखो, अब देखो यहाँ पे पता है आपको कि हम लोग रीजनिंग में इंटर कर चुके हैं और रीजनिंग में इंटर किए तो अब थोड़ा स्पीड में हम लोग पढ़ेंगे। मैथ था, लॉजिकल था, तो हमने स्लो स्लो पढ़ा, लेकिन रीजनिंग स्पीड में जाएंगे। देखो बोल रहा है बारह क्यू पंद्रह क्यू पी पंद्रह P three R four S six का वैल्यू निकालना है। और पी का मतलब ये है डिवाइड करना है, क्यू का मतलब मल्टीप्लाई, are का मतलब प्लस, एस का मतलब माइनस। तो जिसका जो वैल्यू है पुट करो। तो बारह, क्यू का वैल्यू क्या है मल्टीप्लाई पंद्रह, ठीक है, पंद्रह के बाद क्या है पी, पी का वैल्यू क्या रखा है डिवाइड, तो डिवाइड करो थ्री हमारा, आर का वैल्यू क्या है प्लस, प्लस करो, फिर हमारा थ्री के बाद क्या फोर था और ये से यहाँ पे एस का वैल्यू क्या हमारा माइनस सिक्स। तो इसका वैल्यू पूछ रहा है तो पहले डिवाइड करोगे तो तीन को पाँच बार में, ठीक है, फिर बारह को मल्टीप्लाई करोगे पाँच से तो sixty, sixty plus four minus six, तो sixty four minus six, sixty four minus six equal to fifty eight होता है, ठीक है। चलो करके देख लो, उसमें कुछ नहीं करना है भाई, चौदह में से छः गया, आठ और बचा पाँच, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है। आप वीडियो को रोक के ना क्वेश्चन को पढ़ के सॉल्व करते रहो। अब अच्छा नाम देख के हंसना मत, नहीं तो मुझे गुस्सा आ जाएगा भाई। नाम बहुत अच्छा सा प्यारा सा है। देखो क्या है, राम प्यारी, ठीक है, पूर्व दिशा में दस किलोमीटर दौड़ती है, दौड़ने दो भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये है ना पूर्व दिशा में दस किलोमीटर ये दौड़ के गई, ठीक है, दस किलोमीटर दौड़ के गई, यहाँ से फिर बाएं मुड़ती है, बाएं का मतलब लेफ्ट, पूर्व में कोई जा रहा है तो लेफ्ट ऊपर की ओर होगा, ठीक है, दस किलोमीटर। अ, फिर वो बाएं मुड़ती है और छः किलोमीटर जाती है, रुक जाओ रुक जाओ, अभी इसको छः किलोमीटर ले जाओ, ठीक है, फिर वह बाएं मुड़ती है छः किलोमीटर जाती है, ठीक है, चलो छः किलोमीटर फिर गई, मान लो दौड़ना शुरू, उसके बाद फिर वो बाएं जाती है छः किलोमीटर जाती है, तो इस बार लेफ्ट नीचे आएगा, फिर यहीं पे आके रुकेगी ना, बिकॉज यहीं से स्टार्ट किया था, ये छः किलोमीटर है तो ये छः किलोमीटर है। तो बोल रहा है अपने प्रारंभिक स्थान से दूरी कितनी है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या होगा, ये तो वैल्यू छः किलोमीटर हो गया, तो ये छः माइनस दस कितना होगा, चार किलोमीटर। ये मैं तो जल्दी में चल गया, पता है क्यों, मुझे पता है इस क्वेश्चन को आपने इजीली सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है, फोर किलोमीटर वैल्यू इसका आ गया, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर एटीन क्या बोल रहे हैं, इसमें से कौन सा जो है डिफरेंट है, विषम है, ऑड है, जो भी है इसको चुनना है। अच्छा एक चीज़ देखो, यहाँ पर डिफरेंट क्या है, दिमाग लगाओ, वीडियो को रोक के मैं सॉल्यूशन बताता हूँ। देखो ऑप्शन नंबर ए जो है ना चारों में से डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? देखो 243 और 432 को कैसे लिखा गया है, सेकंड वाले को पहले लिखा गया है, मतलब सेकंड में कौन था, चार, ठीक है ना। फिर क्या था थर्ड वाले को, और कुछ नहीं करना, जो फर्स्ट में है ना उसको बस लास्ट में उठा के रखा गया है। 234 में भी देखो 342 जब लिखा है तो सिर्फ क्या किया है, फर्स्ट वाले को लास्ट में ले जाके रख दिया है इसमें, ठीक है ना। और इसमें भी वही काम किया है, तीन को बस लास्ट में कर दिया गया तो 543 हो गया। वही अगर हम 543 में पाँच को लास्ट में करते तो क्या होता, 435 होता, लेकिन यहाँ पे चार सौ तिरपन है, तो सबसे डिफरेंट कौन है, ऑप्शन नंबर ए। अभी देखो ये क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहा है भाई, question number nineteen, Z A five Y four B X C six W three D, ठीक है। चलो अभी देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, फाइव के बाद इसमें बी है, कोई बात नहीं, अल्टरनेट चेक करो, फाइव के बाद सिक्स, तो सिक्स के बाद क्या आना चाहिए, एक, एक को छोड़कर, ठीक है ना, एक को छोड़कर देखो, एक को छोड़कर देखो, इधर से थ्री से फोर गया बीच में, और फिर इधर से छोड़ के अल्टरनेट जा रहा है। वैसे ही फाइव को इधर से छोड़ के जाओ सिक्स, एक को छोड़ेंगे तो इधर लास्ट में क्या होना चाहिए, सेवन। लास्ट वाला वैल्यू सेवन किस में है, ऑप्शन नंबर ए में। बट फिर भी हम थोड़ा सा और चेक कर लेते हैं, हमने जो किया सही है भी कि नहीं। कोई नहीं, जेड वाई उल्टा सा रहा है, वाई के बाद एक्स, एक्स के बाद डब्लू, तो डब्लू के पहले क्या आता है भी, तो पहले भी आ जाएगा, और बीच में क्या होगा, हमें क्या मतलब उसे, जब हमारा दो दो मैच करेंगे तो ऑप्शन नंबर ई जो है राइट आंसर आ गया, ठीक है। अब ट्वेंटी में देखो क्या बोल रहे हैं, छः सौ है, दो हज़ार है यहाँ पे वाट, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा छः सौ बटा में दो हज़ार इक्वल टू, ये प्रोपोर्शनल मतलब समानुपात है, जिसका मतलब बराबर होता है, वाट की जगह पे एक्स रखो, ये नौ हज़ार, तो ये तीन जीरो तीन जीरो कट गया, ये क्या हो गया हमारा तीन सौ, छः सौ को दो से डिवाइड करोगे, नौ इधर जाएगा तो क्या होगा, नौ into three hundred equal to twenty seven hundred, मतलब टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ठीक है ना, सत्ताईस सौ आंसर हमारा आ गया ईजिली, कुछ भी टफ नहीं था। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या बोलता है हमारा, कि बोल रहा है इसमें से कौन सा जो है दर्पण छवि के निकट से मिलता जुलता है, ठीक है ना। आ, मतलब इसका मतलब समझ में आया, कौन सा मिरर पूछ रहा है कि मिरर में इसका इमेज क्या होगा। देखो वाटर मिरर अलग होता है और मिरर अलग होता है, तो इसमें वाटर मिरर तो बोला नहीं है, ठीक है ना। तो वाटर मिरर रहता है ना, तो हम किसी भी वस्तु के नीचे को मिरर बनाते हैं, ठीक है। जब भी सिर्फ बोलेगा कि दर्पण में क्या होगा इसका इमेज, तो या तो राइट में रखो या फिर लेफ्ट में रखो। ये बात मैंने क्लॉक वाली वीडियो में भी बताया था आपको, बताया था ना, याद है कि नहीं? नहीं याद है तो आपकी गलती है। तो फिलहाल इसको हम राइट में या फिर लेफ्ट में रखेंगे, तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर पे लाऊंगा और हिंट दे दूंगा और आंसर बता दूंगा, ठीक है ना। काफ़ी इसको अगर मैं एक्सप्लेन करूं एक एक चीज़ को पकड़ के तो एक घंटा लगेगा।
देखो सबसे पहले तो बी और सी आंसर होगा नहीं, क्यों? क्योंकि जो आई का जैसा शेप जो है ना, मार्क्स ऑफ एक्सक्लेमेशन, ये जो है देखो कभी भी मिरर करेंगे तो या तो ऊपर की तरफ आई की जैसा बनेगा और उल्टा सीधा में बस यही दो चीज़ धारण करेगा रूप, कभी एल नहीं बन जाएगा, नहीं ना बनेगा। तो देखो इसमें एल बना दिया है, बाकी पूरी सेंटेंस में कहीं भी एल है ही नहीं। इसमें भी देखो इसको एल बना दिया गया है, एल, तो बी और सी तो कदापि नहीं होने वाला है। क्लियर? चलो बचा हमारा ए और डी। ए क्या है ना, देखो अगर एच को हम राइट साइड में मिरर रखेंगे तो ये कैसा वैल्यू देगा, ऐसा देगा, ठीक है ना। अगर एच को हम नीचे रखेंगे तो ये कैसा वैल्यू देगा, ऐसा वैल्यू देगा। तो ए में क्या है, देखो वाटर मिरर है, एच कौन सा है भाई, वाटर मिरर है ना, नीचे रखा गया है मिरर को, तो ये तो भी नहीं होगा। बचा कौन सा, डी, एच ऐसा ही वैल्यू देगा ना। चलो आंसर मिल गया। बाईस क्या बोल रहा है, राम अपने घर से दक्षिण दिशा में जाता है और फिर बाएं मुड़कर पच्चीस मीटर जाता है। दक्षिण गया, ठीक है ना, कितना मीटर, दस मीटर जाता है, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है बाएं, लेफ्ट मुड़ेगा तो साउथ में जाएगा, लेफ्ट तो राइट साइड में मुड़ेगा ना। साउथ में जब भी जाएंगे बोलेगा राइट मुड़ो तो लेफ्ट मुड़ेंगे, लेफ्ट बोलो तो अब मुड़ने के लिए बोलेगा तो राइट मुड़ेंगे, ठीक है ना। चलो अब फिर बोल रहा है फिर वो लेफ्ट जाता है, बाएं मुड़कर चालीस मीटर जाता है, चलो चालीस मीटर। उसके बाद दाएं मुड़कर पाँच मीटर, दाएं मुड़कर पाँच मीटर जाता है। तो बोल रहा है उसका स्कूल उसके घर से कितने दूरी पर है, वो यहाँ पे जाके स्कूल है इसका यहाँ पे, अच्छा आगे लिखा है कि चलकर स्कूल पहुँच जाता है, ठीक है ना। और ये घर से निकला था, तो ये बताओ घर से स्कूल, तो स्कूल यहाँ पे है, ये रहा, तो ये नॉर्थ है हमारा और ये ईस्ट है, तो ईस्ट नॉर्थ बोलो या फिर नॉर्थ ईस्ट बोलो, मतलब पूर्व उत्तर बोलो या फिर उत्तर पूर्व बोलो, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से जो है कि देखो मैंने तो क्वेश्चन पढ़ रखा है, मुझे उम्मीद है कि आपने वीडियो को रोके क्वेश्चन पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा तो पढ़ लो, मैं डायरेक्ट सोल्यूशन पे आ रहा हूँ। यहाँ पे कुछ फिगर्स है, बोल रहा है कि जो इसमें का जो है ना आयत है, ये किस चीज़ को दर्शा रहा है भाई, जो ट्रायंगल है ये बोल रहा है कि ट्रायंगल के अंदर मदर है, ठीक है, और जो सर्कल है इसके अंदर टीचर है, और जो ये आयत है इसके अंदर महिला मतलब फीमेल है, ठीक है, ये बोल रहा है। तो बोल रहा था कौन सा है ए बी सी डी में से कौन ऐसा है जो माँ भी है, माता भी है और टीचर्स भी है, मतलब माता मतलब ट्रायंगल के अंदर और टीचर मतलब सर्कल के अंदर, तो ट्रायंगल और सर्कल के अंदर ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है ना। ऑप्शन का तो पता नहीं सी किस में है, लेकिन सी जो है ट्रायंगल और सर्कल दोनों के अंदर है, तो मतलब ऑप्शन नंबर सी ही है जो ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है ना। अभी देखो पैटर्न को मैंने बोला था रीजनिंग में मैं थोड़ा फास्ट चलूँगा, ठीक है।
एक निश्चित भाषा में पैटर्न को R T E A N P T के रूप में लिखा जाता है। तो बताओ मैंगोज़ को कैसे लिखेंगे। अब यहाँ पे आपने काफ़ी दिमाग लगाया, अगर नहीं समझ में आया तो लॉजिक इसमें कुछ भी नहीं है, जैसे जैसे लिखा गया है वैसे वैसे लिखते जाओ। देखो इसमें P को कहाँ रखा गया है, P को चेंज करके सेकंड में, लास्ट सेकंड में, ठीक है ना। वैसे ही मैंगो को हम कहाँ रखेंगे, पीछे से दूसरे नंबर पर, ठीक है। अब लास्ट में क्या होगा हमें पता नहीं, लेकिन इसके पहले भी कुछ होगा। तो देखो किस किस ऑप्शन में ऐसा है, लास्ट से सेकंड नंबर पे एक इसमें है और एक इसमें है, ठीक है ना। इसके अकॉर्डिंग हमने चला तो, तो जाहिर सी बात है कि बी और डी नहीं होगा, ठीक है, बी और डी नहीं होगा, या तो ए होगा या फिर सी होगा, ठीक है ना। अब देखो ए है यहाँ पे, तो ए जो सेकंड नंबर पे था इसको देखो चार नंबर पे इसमें रख दिया गया है। तो इसमें क्या था, सेकंड नंबर पे ए, तो चार नंबर पे देखो ए किसमें है, ऑप्शन नंबर सी में है, because ए जो है इसमें तीन नंबर पे है और ऑप्शन नंबर सी में क्या है भाई, ए चार नंबर पे है। आप इतने से ही आप ऑप्शन नंबर सी को आंसर करके ईजिली निकल सकते हो। अगर और कुछ दिमाग लगाना है तो करते रहो कि देखो एन को कितने नंबर पे रखा है, तो लास्ट से थर्ड नंबर पे रखा है, तो हमारा एस है तो लास्ट से थर्ड नंबर पे देखो इसमें भी एस है, ठीक है। इस तरीके से एक एक वर्ड को मिलाते रहना। फिलहाल मैं तो निकल रहा हूँ, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। अब बोल रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी जो महिला, बहन और शिशुओं को दर्शाता है। देखो महिला, फीमेल, मतलब महिला मतलब वुमेन लिख सकते हो आप, वुमेन, बहन, सिस्टर। अब देखो, अब जो सिस्टर हो जाहिर सी बात है कि वो महिला है, कोई भाई मतलब मेल आदमी तो बहन होगा नहीं ना, ठीक है ना। जो सिस्टर है वो वीमेन के अंदर है सारी की सारी, ठीक है। मतलब ये सिस्टर जो है वीमेन के अंदर, और कुछ शिशु मतलब बच्चे, कुछ बच्चे में भी हो सकते हैं कि वो क्या हो, किसी के बहन हो, बड़े भाई का जो छोटी छोटी बच्चियाँ जो है जन्म लेती हैं वो उसकी बहन हुई, तो जाहिर सी बात है कि वो कुछ बच्चे जो हैं, कुछ शिशु जो है फीमेल भी हो सकती है और कुछ फीमेल से बाहर मतलब मेल भी हो सकती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा एग्जैक्टली इसको क्या करता है, सेटिस्फाई करता है, ठीक है। अभी देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कहता है, ठीक है। अभी काम करो, वीडियो को रोक के दिमाग लगा, मैं डायरेक्ट सोल्यूशन पे आता हूँ। देखो अभी जो बोल रहा है एरो के पास में देखो क्या है भाई, एरो है ना, ये जो फिगर एक दो तीन, अब एक बड़ा वाला एक दो, अब इसके नीचे क्या है, एरो है। एरो के जस्ट बगल में दो छोटे छोटे हैं, उसके बाद क्या है, बड़ा वाला तीसरे नंबर पे है, ठीक है। इसमें भी देखो, इसमें जो है एरो के पास में तीन छोटे छोटे हैं, ठीक है, दिख रहा है ना आपको यहाँ पे। इसमें भी देखो एरो के पास तीन छोटे छोटे हैं, इसमें भी देखो एरो के पास तीन छोटे छोटे हैं, इसमें भी एरो के पास तीन छोटे छोटे लाइन्स हैं, बट इसमें जो है एरो के पास मात्र दो छोटे छोटे लाइन है। तो ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए जो है वो डिफरेंट है उन सभी से, ठीक है। चलो अभी आपको डिफरेंट ही चुनना है इसमें और कुछ भी नहीं। ट्वेंटी सेवन में बताओ इसमें से डिफरेंट कौन सा है। अभी डिफरेंट क्वेश्चन को देखते देखते पता चल गया होगा आपको, पता है क्या? नहीं पता चला होगा, मुझे पता है आप लोग क्या दिमाग लगा रहे होगे। पहले तो गिन रहे होगे, अच्छा एक दो तीन चार पाँच, अच्छा ऊपर में पाँच है फूल, तो इसमें साइड कितने, एक दो तीन चार पाँच। इसका मतलब ये हुआ कि पाँच भुजा है तो पाँच आकृति भी ऊपर बनाई हुई है, इसमें तीन भुजा है तो तीन है। आप यही डिफरेंट मतलब खोज रहे होगे कि कौन सा कम या ज़्यादा होगा, तो ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला आपको। जितनी भुजा है ना सारे फिगर में, उतने ही फूल ऊपर में बनाए हुए हैं, लॉलीपॉप बनाए हुए हैं। तो डिफरेंट क्या है, देखो सारे के सारे जो है ना, ये जो ट्रायंगल है या फिर रेक्टेंगल है या फिर स्क्वायर है, ये भुजा के ऊपर से लाइन खींचा हुआ है, लेकिन कॉर्नर से नहीं, कोना से नहीं। लेकिन इस वाले में देखो कोना पे खींचा हुआ है, ये जो फिगर जो है कोने पे, कॉर्नर पे, इसके ऊपर बना दिया गया है। ये तो गलत है ना, इसको कहाँ होना चाहिए था? सभी जिस तरीके से फॉलो कर रहे हैं इस चीज़ को, इसको किसी एक भुजा पे होना चाहिए था, ऐसे जो भी है एक भुजा के ऊपर होना चाहिए था, कॉर्नर के ऊपर नहीं। तो ये डिफरेंट है कॉर्नर पे, बाकी किसी में देखो कॉर्नर पे नहीं है, सारे के सारे ऊपर में है। ऑप्शन नंबर ए इसमें भी डिफरेंट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखो क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस बोल रहा है कि आप इसको सॉल्व करो, यही तो बोल रहा है। और एक बात बोल रहा है कि मैं थोड़ा सा ब्लर दिख रहा हूँ, मतलब धुंधला दिख रहा हूँ, मुझे जूम इन करवा दो, स्टूडेंट अच्छे से देख सकेंगे। अब इसमें आपको एक चीज़ डिफरेंट पता है क्या दिख रहा होगा, एक चीज़ डिफरेंट दिख रहा होगा ऑप्शन नंबर डी में। मैं डायरेक्ट सोल्यूशन पे आता हूँ। क्या दिख रहा है भाई, सारे के सारे के एरोज देखो कहाँ पे है, जहाँ पे डार्क है ना उसके, जहाँ पे काला है उसके पास में एरो है, इसमें भी जहाँ पे काला है उसके पास में एरो है, इसमें भी वहीं पे एरो है जहाँ पे काला है, इसमें भी एरो वहीं पे है जहाँ पे काला है, लेकिन इसमें एरो देखो कहाँ पे है जहाँ पे ब्लैंक है। ऑप्शन नंबर डी जो है डिफरेंट दिख गया कि नहीं, जो खाली वाला पार्ट है उसके पास एरो है, ठीक है। चलो ज़्यादा लॉजिक मैं नहीं लगाऊंगा, जो सिंपल सेंसर मिल गया तो। अभी इसके अंदर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में वीडियो को रोक के ज़रा दिमाग लगाओ। देखो एक चीज़ आपको पता नहीं दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ। जो पहला फोटो है ना कुछ ऐसे बना हुआ है, यहाँ पे एक डॉट है, इस डॉट के ऊपर नज़र डालना यहाँ पे, ठीक है ना। जो डॉट है ये दो सर्कल के अंदर है, इसमें का भी जो डॉट है ये भी दो सर्कल के अंदर है, इसका भी डॉट जो है देखो वो दो सर्कल के अंदर ही है सिर्फ, इसका भी डॉट जो है वो दो सर्कल के अंदर है, लेकिन इसका डॉट जो है तीनों के तीनों सर्कल के अंदर है, यहाँ पे है। हुआ कि नहीं सबसे डिफरेंट, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, वीडियो को रोक के क्वेश्चन नंबर लास्ट सही करना। देखो इसमें जो अल्फ़ाबेट होते हैं ना ए बी सी डी, तो इसको अगर हम सीधा करें तो आर मिलता है, इसको सीधा करें तो क्यू मिलेगा, इसमें एस, इसमें जेड, ठीक है। टेढ़ा मेढ़ा देख देख के मैं भूल गया कि जेड कैसे लिखते हैं। इसको सीधा कर भी दें तो ये मिलेगा। ये ए बी सी डी में कहीं पढ़ा है क्या आपने? ये पता नहीं कैसे लिखा है ये वाला एरो, नहीं ना, जाहिर सी बात है डिफरेंट, यही हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो भैया क्वेश्चन तो थर्टी हो गया और नीचे मैंने आपको आंसर की भी दे रखा है, पीडीएफ भी दे दूंगा आपको telegram channel पे। तो क्या करना है आपको, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और हाँ अपने मार्क्स, अपना नेम, अपना स्टेट कमेंट करके बताना। और telegram channel का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, ठीक है। जहाँ भी मैथ में प्रॉब्लम हो रहा है ना, जाके प्लेलिस्ट जाके कंप्लीट देख लो, मैंने प्रिपरेशन करा दी है आपको, वहाँ से मैथ में रीजनिंग में प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।